नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग वर्ष 2020 में हुए प्रमुख व्यक्तियों के निधन से जुड़े Current Affairs को देखेंगे, जो कि आपका आने वाले exam Bpsc, UPPSC, UPSSSC, RAILWAY और अदर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों जो आपको बता दें कि आप यूपी के किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी से जुड़ के जो है आप तैयारी कर सकते हैं। यदि आप जो है सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको जो है डेली लाइव क्लासेस मिलेंगे, लाइव टेस्ट होगा, क्यूजेज होगा, स्ट्रक्चर कोर्सेज आपको अवेलेबल हैं, अनलिमिटेड एक्सेस होगा, यानी कि आप एक बार सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप किसी भी कोर्स का जो है वीडियो आप देख सकते हैं और आप अपनी पसंद के सभी शिक्षकों के साथ मोबाइल में किसी भी समय और किसी भी जगह आप आसानी से पढ़ सकते हैं। और क्लास के बाद जो है आपको क्लास नोट्स अवेलेबल कराए जाते हैं और कोर्सेज जो अवेलेबल हैं यूपीपीएससी के रिकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। तो इसमें आपको यूपीपीसीएस का new foundation batch start every Wednesday by top UPPCS educators, यानी कि आपको प्रत्येक बुधवार को यूपीपीसीएस का फाउंडेशन बैच स्टार्ट होता है, जिसमें आपको यूपीपीसीएस के टॉप एजुकेटर्स द्वारा पढ़ाया जाएगा। यूपीएसआई बैच है, बीईओ है, आरओ एआरओ, लेखपाल है, UP jail warder, TGT PGT है और many more UP state exam courses to be added soon. और आपको बता दें कि आर ओ ए आर ओ का जो फाउंडेशन कोर्स है ये 21 दिसंबर से स्टार्ट हो गया है, तो जो लोग इस बैच से जुड़ना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया गया, वहाँ से जो है आप देख सकते हैं। और आपका UP triple S C lower का फाउंडेशन बैच कोर्स 2021 ये 23 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है, तो जो लोग इस बैच से जुड़ना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं। नीचे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है। और यूपीपीएससी फाउंडेशन ये इंग्लिश मीडियम के लिए जो है बैच स्टार्ट हो रहा है 26 दिसंबर से, तो जो लोग इंग्लिश मीडियम में जो है पढ़ना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं इस बैच से। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दिया गया है, वहाँ से आप जो है जाके देख सकते हैं। और इसमें आपको टॉप एजुकेटर्स द्वारा जो है यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम की जो है तैयारी कराई जाती है, आप देख सकते हैं यहाँ पे टॉप एजुकेटर्स द्वारा आपको तैयारी करवाया जाएगा। और यहाँ जो है आप देख सकते हैं कि यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वन मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको चौदह सौ रुपये पड़ेगा। यदि आप हमारे रेफरल कोड यूज नहीं करेंगे तो चौदह सौ रुपये देना होगा। यदि आप रेफरल कोड यूज करते हैं हमारा, आप देख सकते हैं यहाँ पे Examlearner, तो आपको टेन परसेंट का जो है वहाँ पे डिस्काउंट दिया जाएगा, यानी वन मंथ का चौदह सौ रुपये पड़ रहा है। यदि रेफरल कोड यूज करते हैं तो आपको बारह सौ साठ रुपये देना होगा। थ्री मंथ का पैंतीस सौ रुपये फीस है, रेफरल कोड यूज करेंगे तो इकतीस सौ पचास रुपये पड़ेगा। सिक्स मंथ का छप्पन सौ रुपये है, आप रेफरल कोड यूज करेंगे तो आपको पाँच हज़ार चालीस देना है। एक साल का यानी कि बारह मंथ का सात हज़ार रुपये है, रेफरल कोड यूज करते हैं तो आपको तिरसठ सौ रुपये ही देना है। चौबीस मंथ यानी कि दो साल का यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको जो है चौरासी सौ रुपये फ़ीस है, यानी कि रेफरल कोड यूज करने के बाद ये आपको पचहत्तर सौ साठ रुपये में जो है ये कोर्स आपको मिल जाएगा। तो ये कोड जो है आप ज़रूर यूज कीजिएगा Examlearner, जिससे आपको जो है टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा, उसके बाद आप जो है सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। तो दोस्तों जो है सबसे पहला जो व्यक्ति हैं वह हैं शेख सबाह अल अहमद। कुवैत के ये शीर्ष राजनयिक व शासक शेख सबाह अल अहमद का 29 सितंबर 2020 को अमेरिका के एक अस्पताल में निधन हो गया। वे इक्यानवे वर्ष के थे और शेख सबाह का जन्म यह 16 जून उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था। उन्हें वर्ष उन्नीस में देश का विदेश मंत्री बनाया गया था, यानी कि कुवैत का इनको उन्नीस में विदेश मंत्री बनाया गया था शेख सबाह अल अहमद। वे वर्ष 1990 के खाड़ी युद्ध के बाद इराक से नज़दीकी बढ़ाने के लिए तेल संपन्न राष्ट्र के शीर्ष राजनयिक के रूप में जाने जाते थे और उन्हें आधुनिक कुवैत की विदेश नीति के वास्तुकार के रूप में जाना जाता है। तो प्रश्न जो है पूछा जा सकता है कि किस किन्हें जो है आधुनिक कुवैत की विदेश नीति के वास्तुकार के रूप में जाना जाता है, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है, तो वह है शेख सबाह अल अहमद, नाम इनका जो है याद रखिएगा। आगे भी जो है उन्होंने प्रधानमंत्री बनने से पहले वर्ष उन्नीस से 2003 के बीच विदेश मंत्री के रूप में कार्य किए थे और वे शेख जाबेर अल सबा के निधन के बाद जनवरी 2006 में कुवैत के शासक बने थे शेख सबाह अल अहमद। उसके बाद जो है अगले जो व्यक्ति हैं जसवंत सिंह। ये पूर्व केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता जसवंत सिंह का 27 सितंबर 2020 को निधन हो गया। वे बयासी वर्ष के थे और जसवंत सिंह वर्ष 1960 में सेना में मेजर के पद से इस्तीफा देकर राजनीति में आए थे। अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व वाली राजग सरकार में वे अपने करियर के शीर्ष पर थे और वर्ष 1988 से 2004 तक राजग के शासनकाल में जसवंत सिंह ने वित्त, रक्षा और विदेश मंत्रालयों का नेतृत्व किया था। और जसवंत सिंह यह संसद के दोनों सदनों के सदस्य रहे हैं, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य रहे हैं। वे वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में अटल बिहारी वाजपेयी की तेरह दिन की सरकार में वित्त मंत्री बनाए गए थे। इसके अतिरिक्त उन्हें जो है योजना आयोग का उपाध्यक्ष भी बनाया गया था और वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे और निन्यानवे में जसवंत सिंह को भारत का विदेश मंत्री नियुक्त किया गया था और वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल युद्ध के दौरान भी उनकी भूमिका अहम रही थी। तो इनका जो है नाम जो है याद रखिएगा जसवंत सिंह, ये पूर्व केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता रहे हैं, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है। अगले व्यक्ति जो हैं वह हैं डीन जोन्स। ये पूर्व ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज डीन जोन्स का 24 सितंबर 2020 को कार्डियक अरेस्ट अरेस्ट के कारण जो है निधन हो गया। वे उनसठ वर्ष के थे और 1980 से 1990 के दशकों में ऑस्ट्रेलियाई पक्ष के लिए आक्रामक तरीके से खेलकर डीन जोन्स अपने देश की विशेष पहचान जो है बन गए थे। तो प्रश्न जो है पूछा जा सकता है कि किस देश के पूर्व क्रिकेटर जो है का हाल ही में जो है अभी निधन हो गया, तो ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर हैं डीन जोन्स, नाम इनका याद रखिएगा।
और अगले जो व्यक्ति हैं वह हैं एस पी बाला सुब्रमण्यम, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया। ये बॉलीवुड के दिग्गज सिंगर एस पी बाला सुब्रमण्यम का 25 सितंबर 2020 को निधन हो गया। वे चौहत्तर वर्ष के थे। उनका पूरा नाम है श्रीपति पंडित राध्युला वाला सुब्रमण्यम और उनका जन्म जो है चार जून 1946 को नेल्लौर, जो कि आंध्र प्रदेश में हुआ था। उन्होंने 15 दिसंबर उन्नीस में बतौर playback singer Telugu film Shri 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 Maryada Ramanna से डेब्यू किया था इन्होंने। तो याद रखिएगा एस पी बाला सुब्रमण्यम का भी हाल ही में निधन हुआ। ये प्रसिद्ध जो है बॉलीवुड के सिंगर थे। उसके बाद जो है अगले जो व्यक्ति हैं वह है रघुवंश प्रसाद सिंह। ये बिहार के दिग्गज नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री रघुवंश प्रसाद सिंह का 13 सितंबर 2020 को निधन हो गया। वे चौहत्तर वर्ष के थे। रघुवंश प्रसाद सिंह ये वर्ष 1977 से राजनीति में सक्रिय थे। वे लगातार चार बार वैशाली से सांसद भी रह चुके हैं। और रघुवंश प्रसाद सिंह यूपीए सरकार में ग्रामीण विकास मंत्री थे और मनरेगा कानून का असली शिल्पकार उन्हें ही माना जाता है। तो ये जो है इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि मनरेगा कानून का असली शिल्पकार किन्हें माना जाता है, प्रश्न पूछा जा सकता है, तो वह है रघुवंश प्रसाद सिंह, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया था। और रघुवंश प्रसाद सिंह का जन्म जो है 6 जून 1946 को वैशाली के शाहपुर में हुआ था और उन्होंने बिहार यूनिवर्सिटी से गणित में डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की थी। और उनका पहला कार्यकाल लोकसभा के सदस्य के रूप में उन्नीस सौ छियानवे से प्रारंभ हुआ था और वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में उन्हें बिहार राज्य के लिए केंद्रीय पशुपालन और डेयरी उद्योग राज्य मंत्री बनाया गया था रघुवंश प्रसाद सिंह को। उसके बाद अगले जो व्यक्ति हैं जॉनी बख्शी। ये मशहूर फिल्म निर्माता जॉनी बख्शी का 5 सितंबर 2020 को मुंबई में निधन हो गया। वे तिरासी वर्ष के थे और उन्होंने बॉलीवुड के कई दिग्गज कलाकारों के साथ काम किया था। जॉनी बख्शी ने सिर्फ एक बेहतरीन निर्देशक थे बल्कि एक निर्माता भी थे। तो जो है प्रश्न बन सकता है कि जॉनी बख्शी जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया हुआ क्या थे, तो मशहूर फिल्म निर्माता थे जॉनी बख्शी। और उन्होंने जो है राजेश खन्ना की दो फिल्मों डाकू और पुलिस जो कि उन्नीस सौ बानवे में आई थी एवं खुदाई उन्नीस सौ चौरानवे का निर्देशन भी जो है किया है। जॉनी बख्शी ने कई वर्षों तक राज खोसला के सहायक के रूप में काम किया। Johnny Bakshi Indian Motion Pictures Producers Association यानी कि I M P P A का भी जो है इस हिस्सा थे। उसके बाद अगले व्यक्ति हैं केशवानंद भारती। यहाँ से जो है प्रश्न पूछा भी गया था आपका यूपीपीएस, यूपीपीसीएस के एग्जाम में। तो केशवानंद भारती का हाल ही में जो है निधन हो गया। ये केरल के इडनीर हिंदू मठ के प्रमुख केशवानंद भारती का 6 सितंबर 2020 को मंगलोर में निधन हो गया। वे उन्यासी वर्ष के थे और उन्होंने केरल सरकार के दो भूमि सुधार कानूनों को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी, जिसमें धार्मिक संपत्ति के मैनेजमेंट पर बैन लगाया गया था। और उनकी याचिका पर उच्चतम न्यायालय ने वर्ष 1973 में जो निर्णय दिया वह केशवानंद भारती बनाम स्टेट ऑफ केरल के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो ये जो है सन भी पूछा जाता है कभी कभी, याद रखिए, केशवानंद भारती बनाम स्टेट ऑफ केरल ये आपका उन्नीस सौ तिर-, उन्नीस सौ तिहत्तर में जो है उच्च न्यायालय में ये रिट जो है दायर किया गया था। और इस मामले में उच्चतम न्यायालय की तेरह सदस्यीय संविधान पीठ ने बहुमत सात छः के आधार पर निर्णय दिया कि किसी भी परिस्थिति में संविधान की मूल संरचना को संसद द्वारा संशोधित नहीं किया जा सकता था। मामला क्या था? तो 1970 के दशक में पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नेतृत्व में भारत सरकार ने माधव राव सिंधिया, जो कि 1970 और आर सी कपूर और गोलकनाथ के सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों को प्राप्त करने के लिए चौबीसवें, पच्चीसवें, छब्बीसवें और इकतीसवें संवैधानिक संशोधनों को लागू किया। और माधवराव सिंधिया मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने इंदिरा गांधी की बैंक राष्ट्रीयकरण नीति को रद्द कर दिया और माधवराव सिंधिया मामले में इसने पूर्व शासकों के प्रीवी प्रीवी पर्स को समाप्त करने की घोषणा की। मूल संरचना क्या है संविधान का? तो केशवानंद भारती मामले तक संविधान की मूल संरचना नामक ऐसा कोई संदर्भ नहीं था और केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले की सुनवाई अड़सठ दिनों तक चली और बुनियादी ढांचे को सामने लाया गया था। तो यहाँ से जो है प्रश्न पूछा जा सकता है, याद रखिएगा केशवानंद भारती जिनका 6 सितंबर 2020 को मंगलोर में निधन हो गया था। और न्यायालय ने हालांकि मूल संरचना को परिभाषित नहीं किया, इसने केवल कुछ सिद्धांतों को सूचीबद्ध किया जैसे कि धर्मनिरपेक्षता, संघवाद और लोकतंत्र को। अगले व्यक्ति जो हैं ये हैं प्रणब मुखर्जी, ये पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं। भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का 31 अगस्त 2020 को नई दिल्ली में निधन हो गया। वे चौरासी वर्ष के थे। उनका जन्म 11 दिसंबर 1935 को मिराटी बंगाल प्रेसिडेंसी वर्तमान पश्चिम बंगाल में हुआ था। वे वर्ष 2012 से लेकर के 2017 तक देश के तेरहवें राष्ट्रपति रहे हैं। तो प्रश्न जो है बन सकता है आपका कि ये भी हाल ही में राष्ट्र पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का निधन हुआ है, वे भारत के कौन से क्रम के राष्ट्रपति रह चुके हैं? तो वह तेरहवें जो है राष्ट्रपति रह चुके हैं भारत के। 2012 से लेकर 2017 तक उनका कार्यकाल रहा। वे वर्ष 2009 से 2012 तक तथा वर्ष उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ चौरासी तक देश के वित्त मंत्री भी रह चुके हैं प्रणब मुखर्जी। इसके अलावा वे वर्ष 2004 से 2006 तक देश के रक्षा मंत्री और वर्ष 2006 से 2009 तक देश के विदेश मंत्री भी रहे हैं। और उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक तत्कालीन योजना आयोग के उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं। वे पाँच बार राज्यसभा और दो बार लोकसभा के लिए चुने गए थे। साथ ही उन्होंने संसद के दोनों सदनों के नेता के रूप में भी काम किया है। और उन्हें वर्ष 2008 में पद्म विभूषण और वर्ष 2019 में देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान यानी कि भारत रत्न से सम्मानित भी किया गया था। उसके बाद अगले व्यक्ति हैं पंडित जसराज। ये यहाँ से जो है प्रश्न जो है पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। जाने माने शास्त्रीय गायक हैं पंडित जसराज। इनका अमेरिका में 17 अगस्त 2020 को निधन हो गया। वे 90 वर्ष के थे। और पंडित जसराज का जन्म 28 जनवरी 1930 को हिसार, जो कि वर्तमान में हरियाणा में है, हुआ था। उनके पिता पंडित मोतीराम जी भी मेवात घराने में एक संगीतज्ञ थे। शुरुआती तालीम उन्हें अपने पिता से ही मिली और उसके बाद उन्होंने मेवाती घराने के महाराणा जयवंत सिंह बाघेला और आगरा के स्वामी वल्लभदास से संगीत की शिक्षा ली।
उन्हें वर्ष 2000 में भारत सरकार की ओर से पद्म विभूषण और वर्ष 1975 में पद्म श्री से सम्मानित किया गया था। पंडित जसराज ने बॉलीवुड के लिए पहला गीत वंदना करो वर्ष उन्नीस सौ छा उन्नीस सौ छाछठ में आई फिल्म लड़की सह्याद्री की में गाया था, जो कि एक भजन था। और ये जो है आपका इंपॉर्टेंट है। नासा ने वर्ष उन्नीस सौ सॉरी नासा ने वर्ष 2019 में पंडित जसराज के नाम पर तेरह वर्ष पुराने खोजे गए एक ग्रह का नाम रखा है। ग्रह की खोज नासा और इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के वैज्ञानिकों ने मिलकर की थी। ग्रह का नाम पंडित जसराज की जन्मतिथि के उलट जो है रखा गया था। उनकी जन्मतिथि अट्ठाईस एक उन्नीस सौ तीस है और ग्रह का नंबर जो है three double zero one two eight था। तो ये जो है इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपका Current affairs में प्रश्न बन सकता है, तो याद रखिएगा इसे भी। अगले व्यक्ति हैं चेतन चौहान। ये पूर्व भारतीय क्रिकेटर और उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री चेतन चौहान का 16 अगस्त 2020 को निधन हो गया। वे तिहत्तर वर्ष के थे। चेतन चौहान ये भारत के ओपनर बल्लेबाज रहे थे। चेतन चौहान ने टीम इंडिया के लिए वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर के बीच 40 टेस्ट खेले थे और इनमें उन्होंने जो है इकतीस दशमलव पाँच चार की औसत से दो हज़ार चौरासी रन बनाए और उनका बेस्ट स्कोर जो रहा है वह संतानवे रहा है। तो याद रखिएगा चेतन चौहान ये पूर्व भारतीय क्रिकेटर रह चुके हैं और वे उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री भी रह चुके हैं थे। अगले व्यक्ति जो हैं वह हैं राहत इंदौरी। ये मशहूर उर्दू शायर और गीतकार राहत इंदौरी का 11 अगस्त 2020 को इंदौर में निधन हो गया। वे सत्तर वर्ष के थे। गौरतलब है कि शायरी की दुनिया में कदम रखने से पहले राहत इंदौरी एक चित्रकार और उर्दू के प्रोफेसर थे। राहत इंदौरी एक भारतीय उर्दू शायर और हिंदी फिल्मों के गीतकार थे। वे देवी अहिल्या विश्वविद्यालय जो कि इंदौर में है में उर्दू साहित्य के प्राध्यापक भी रह चुके हैं। तो प्रश्न जो है पूछा जाता है कि राहत इंदौरी का संबंध जो है किससे है, तो ये प्रसिद्ध जो है उर्दू शायर थे। अगले व्यक्ति हैं लालजी टंडन। ये मध्य प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन का 21 जुलाई 2020 को निधन हो गया। वे पचासी वर्ष के थे और लालजी टंडन कई दिनों से बीमार चल रहे थे और उनका इलाज लखनऊ में चल रहा था। लालजी टंडन का जन्म 12 अप्रैल 1935 को हुआ था। अपने शुरुआती जीवन में ही लालजी टंडन राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ से जुड़ गए थे और लालजी टंडन का राजनीतिक सफर 1960 से शुरू हुआ था। उन्होंने इंदिरा गांधी सरकार के खिलाफ जेपी आंदोलन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था। वे उत्तर प्रदेश की भाजपा सरकारों में कई बार मंत्री भी रहे हैं और अटल बिहारी वाजपेयी के सहयोगी के रूप में भी जाने जाते रहे हैं। लालजी टंडन को वर्ष 2018 में बिहार का राज्यपाल बनाया गया था और उन्हें इसके बाद वर्ष 2019 में मध्य प्रदेश का राज्यपाल नियुक्त किया गया था। वे वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से 2009 के बीच तीन बार उत्तर प्रदेश से विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए थे। तो ये जो है प्रसिद्ध व्यक्ति हैं लालजी टंडन, याद रखिएगा, जिनका अभी 21 जुलाई 2020 को निधन हो गया है।
अगले व्यक्ति हैं सरोज खान। ये फिल्म जगत की मशहूर कोरियोग्राफर सरोज खान का 3 जुलाई 2020 को कार्डियक अरेस्ट के चलते मुंबई में निधन हो गया। वे इकहत्तर वर्ष की थीं सरोज खान। गौरतलब है कि सरोज खान ने पिछले 40 वर्षों में 2000 से भी ज़्यादा गानों को कोरी कोरियोग्राफ किया था और उनका असली नाम निर्मला किशन चंद्र संधू सिंह नागपाल था। तो यदि पूछा जाए कि सरोज खान का जो असली यानी कि वास्तविक नाम क्या था, तो निर्मला किशन चंद्र संधू सिंह नागपाल इनका जो है वास्तविक नाम था। उन्होंने तीन वर्ष की उम्र में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट श्यामा नाम से जो है डेब्यू किया था। और अगले व्यक्ति हैं वेरी जर्मन। ये 18 जुलाई 2020 को ऑस्ट्रेलिया के पूर्व टेस्ट विकेटकीपर और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के पूर्व मैच रेफरी वेरी जर्मन का निधन हो गया। तो याद रखिएगा, वेरी जर्मन का संबंध पूछा जाए किससे है, तो क्रिकेट से जो है ये का संबंध है। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे से 2001 के मध्य 25 टेस्ट और 28 वनडे मैचों में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के मैच रेफरी की भूमिका इन्होंने निभाई है। और इन्होंने पदार्पण कब किया था, तो उन्नीस सौ उनसठ में टेस्ट विकेट में टेस्ट क्रिकेट में जो है पदार्पण किया था। और अगले व्यक्ति हैं वासु चटर्जी। ये मशहूर फिल्मकार वासु चटर्जी का 4 जून 2020 को निधन हो गया। वे तिरानवे वर्ष के थे। वासु चटर्जी का जन्म 10 जनवरी 1930 को अजमेर में हुआ था। वासु चटर्जी को उनकी अलग पहचान बनाने वाली फिल्मों के लिए जाना जाता था। तो याद रखिएगा, वासु चटर्जी एक मशहूर फिल्मकार थे। और अगले जो व्यक्ति हैं वाजिद खान। ये बॉलीवुड के मशहूर संगीतकार वाजिद खान का 1 जून 2020 को निधन हो गया। वे 42 वर्ष के थे। साजिद वाजिद ने सबसे पहले वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में सलमान खान की फिल्म प्यार किया तो डरना क्या के लिए संगीत दिया था। तो प्रश्न जो है बन सकता है आपका कि वाजिद खान का संबंध जो है किससे है, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, तो ये जो है बॉलीवुड के मशहूर संगीतकार रहे हैं। अगले व्यक्ति हैं वेजान दारूवाला। ये प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य वेजान दारूवाला का 29 मई 2020 को निधन हो गया। वे नवासी वर्ष के थे। वे गुजरात के गांधीनगर स्थित एक निजी अस्पताल में भर्ती थे। वेजान दारूवाला पूरी दुनिया में अपनी भविष्यवाणियों के लिए मशहूर थे। तो याद रखिएगा, वेजान दारूवाला एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य थे जिनका 29 मई 2020 को निधन हो गया है। अगले व्यक्ति हैं अजीत जोगी। ये छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी का 29 मई 2020 को निधन हो गया। वे चौहत्तर वर्ष के थे और नौकरशाह से राजनेता बने अजीत जोगी छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री रहे हैं। तो ये जो है याद रखिएगा। और अगले व्यक्ति हैं बलवीर सिंह सीनियर। बलवीर सिंह सीनियर ये भारत के महान हॉकी खिलाड़ी बलबीर सिंह सीनियर का 25 मई 2020 को निधन हो गया। वे पंचानवे वर्ष के थे। और बलवीर सिंह सीनियर भारत के इकलौते ऐसे खिलाड़ी थे जो कि तीन बार ओलंपिक गोल्ड मेडल विजेता टीम के सदस्य।
और अगला जो है वह है उषा गांगुली। ये मशहूर रंगकर्मी उषा गांगुली का 23 अप्रैल 2020 को कोलकाता में निधन हो गया। वे 75 वर्ष के थीं। उषा गांगुली एक भारतीय थिएटर निर्देशक, अभिनेता और कार्यकर्त्री थीं। इन्हें 1970 और 1980 के दशक में कोलकाता में हिंदी थिएटर में उनके काम के लिए जाना जाता है। तो याद रखिएगा, उषा गांगुली का संबंध किससे है? तो ये मशहूर एक रंगकर्मी थीं जिनका 23 अप्रैल 2020 को निधन हो गया है। और इनका जन्म जो है 1945 में उत्तर प्रदेश के कानपुर में हुआ था और उन्होंने वर्ष 1976 में रंगकर्मी थिएटर ग्रुप की स्थापना की, जो कि अपने प्रोडक्शंस महाभोज रुदाली कोर्ट मार्शल के लिए जानी जाती हैं। अगले व्यक्ति हैं जीन डीच। ऑस्कर विजेता जीन डीच का 16 अप्रैल 2020 को निधन हो गया। वे पंचानवे वर्ष के थे और जीन डीच एनिमेटर, प्रोड्यूसर और बेहतरीन फिल्म डायरेक्टर थे। जीन को मशहूर cartoon characters Tom and Jerry के कारण से सबसे ज़्यादा पहचान मिली थी। तो ये जो है इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा इनका नाम जो है ये ऑस्कर विजेता रह चुके हैं जीन डीच, जिनका अभी 16 अप्रैल 2020 को निधन हो गया है। और अगले जो व्यक्ति हैं सतीश गुजराल। ये भारत के मशहूर चित्रकार और लेखक सतीश गुजराल का 26 मार्च 2020 को निधन हो गया। वे चौरानवे वर्ष के थे। वे अपनी पेंटिंग्स के लिए जाने जाते थे। वे भारत के पूर्व प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल के छोटे भाई थे। तो याद रखिएगा सतीश गुजराल का संबंध किससे है? तो ये मशहूर चित्रकार और लेखक थे। नेक्स्ट हैं पी के बनर्जी। ये भारत के महान फुटबॉलर पी के बनर्जी का 20 मार्च 2020 को लंबी बीमारी के कारण निधन हो गया। वे तिरासी वर्ष के थे। तो पूछा जाए प्रश्न कि पी के बनर्जी का संबंध किससे है? तो ये भारत के महान फुटबॉलर रह चुके हैं। पी के बनर्जी का पूरा नाम है प्रदीप कुमार बनर्जी। उनका जन्म 23 जून 1936 को पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी शहर में हुआ था। और अगले व्यक्ति हैं जोगिंदर सिंह सैनी। ये अनुभवी एथलेटिक्स कोच और द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता जोगिंदर सिंह सैनी का 1 मार्च 2020 को निधन हो गया। वे 1970 से 1990 के दशक के मध्य राष्ट्रीय एथलेटिक्स टीम के मुख्य कोच रहे हैं जोगिंदर सिंह सैनी, जिनका हाल ही में जो है निधन हो गया है। और अगले व्यक्ति हैं होस्नी मुबारक। ये मिस्र के पूर्व राष्ट्रपति होस्नी मुबारक का 25 फरवरी 2020 को निधन हो गया। वे इक्यानवे इक्यानवे वर्ष के थे और होस्नी मुबारक तीन दशक तक मिस्र के राष्ट्रपति रहे थे। तो नाम याद रखिएगा, होस्नी मुबारक मिस्र के पूर्व राष्ट्रपति रहे हैं, जिनका 25 फरवरी 2020 को निधन हो गया है। और अगले व्यक्ति हैं लैरी टेस्लर। ये cut copy paste user interface के जनक लैरी टेस्लर का 16 फरवरी 2020 को निधन हो गया। वे चौहत्तर वर्ष के थे। तो इंपॉर्टेंट जो है यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि cut copy paste user interface के जनक कौन है? तो इनका नाम याद रखिएगा लैरी टेस्लर, जिनका 16 फरवरी 2020 को निधन हो गया है और उनकी आयु कितनी थी? तो चौहत्तर वर्ष।
लैरी टेस्लर का जन्म 1945 में न्यूयॉर्क शहर में हुआ था और उन्होंने कैलिफोर्निया की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ाई पूरी की थी। और उन्होंने अपने काम को जो है सरल बनाने हेतु कंप्यूटर में कंट्रोल सी और कंट्रोल we command की खोज की थी। तो ये जो है पूछा जा सकता है कि कंट्रोल कंप्यूटर में कंट्रोल सी और कंट्रोल we command की खोज किसके द्वारा किया गया था, तो वह लैरी टेस्लर के द्वारा किया गया था। अगले व्यक्ति हैं आर के पचौरी। ये ऊर्जा एवं संसाधन संस्थान यानी कि टेरी के पूर्व निदेशक तथा पर्यावरणविद डॉक्टर आर के पचौरी का तेरह फरवरी 2020 को निधन हो गया। वे उन्यासी वर्ष के थे और आर के पचौरी का पूरा नाम है राजेंद्र कुमार पचौरी। उनका जन्म 20 अगस्त 1940 को नैनीताल में हुआ था। उन्होंने बिहार के जमालपुर में भारतीय रेलवे संस्थान से मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में शिक्षा प्राप्त की थी। तो नाम इनका याद रखिएगा आर के पचौरी। ये जो है टेरी के पूर्व निदेशक और जो है पर्यावरणविद रहे हैं डॉक्टर आर के पचौरी। पूरा नाम इनका है राजेंद्र कुमार पचौरी। अगले व्यक्ति हैं गिरिराज किशोर। प्रसिद्ध लेखक गिरिराज किशोर का तिरासी वर्ष की उम्र में 9 फरवरी 2020 को निधन हो गया। और गिरिराज किशोर हिंदी के प्रसिद्ध उपन्यासकार होने के साथ साथ एक सशक्त कथाकार, नाटककार और आलोचक भी थे। और उनका जन्म 8 जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में हुआ था। और गिरिराज किशोर का वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रकाशित उपन्यास ढाई घर काफ़ी प्रसिद्ध हुआ और इस कृति को वर्ष उन्नीस सौ बानवे में साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो पूछा जाए प्रश्न कि गिरिराज किशोर का संबंध किससे है, जिनका हाल ही में निधन हुआ है, तो ये प्रसिद्ध लेखक थे। और अगले जो व्यक्ति हैं वह हैं कोबी ब्रायंट या कोबे ब्रायंट जो है अमेरिका के मशहूर बास्केटबॉल खिलाड़ी कोबी ब्रायंट का 26 जनवरी 2020 को कैलिफोर्निया में एक हेलीकॉप्टर हादसे में निधन हो गया। इस हादसे में कोबी ब्रायंट के साथ उनकी तेरह वर्षीय बेटी गियाना मारिया समेत कुल नौ लोगों की मृत्यु हो गई। कोबी ब्रायंट को बास्केटबॉल की दुनिया का सबसे महान खिलाड़ी के रूप में जाना जाता था। तो याद रखिएगा कोबी ब्रायंट ये कौन थे, तो कोबी ब्रायंट का जन्म जो है तेईस अगस्त उन्नीस सौ अठहत्तर को अमेरिका के फिलाडेल्फिया में हुआ था। वे नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन यानी कि एनबीए में लॉस एंजलिस लेकर्स के लिए लगातार 20 वर्ष तक खेलें और उन्हें एनबीए के महान खिलाड़ियों में गिना जाता है। कोबी ब्रायंट के रिकॉर्ड और पुरस्कार जो है तो ये पांच बार एनबीए दो वर्ष 2000, 2001, 2002, 9 और 2010 के चैंपियन रहे थे। उन्हें 18 बार ऑल स्टार के लिए नामित किया गया था और उन्हें वर्ष 2008 और 2012 के ओलंपिक खेलों में अमेरिकी टीम हेतु दो स्वर्ण पदक भी जीते थे। तो नाम जो है याद रखिएगा कोबी ब्रायंट। और अगले जो व्यक्ति हैं बापू नाडकर्णी। ये भारत के पूर्व ऑलराउंडर बापू नाडकर्णी का 17 जनवरी 2020 को निधन हो गया। वे छियासी वर्ष के थे। और बापू नाडकर्णी का जन्म 4 अप्रैल 1933 को नासिक में हुआ था। वे बाएं हाथ के बल्लेबाज और स्पिनर थे। तो याद रखिएगा बापू नाडकर्णी का संबंध पूछा जाए तो भारत के पूर्व जो है क्रिकेटर ऑलराउंडर क्रिकेटर ऑलराउंडर जो है रह चुके हैं।
और अगले जो व्यक्ति हैं कबूस बिन सईद, ये ओमान के सुल्तान कबूस बिन सईद का 10 जनवरी 2020 को निधन हो गया। वे उन्यासी वर्ष के थे। सुल्तान कबूस वर्ष 1970 से लगातार इस पद पर बने हुए थे और उन्होंने वर्ष 1970 में ओमान की पूर्व औपनिवेशिक सत्ता का ब्रिटेन की मदद से तख्तापलट किया था। तो प्रश्न जो पूछा जाए कि ओमान के सुल्तान का नाम क्या था जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है, तो इनका नाम है कबूस बिन सईद। या पूछा जाए कि कबूस बिन सईद जिनका भी हाल ही में निधन हो गया कहाँ के सुल्तान थे, तो वह ओमान के सुल्तान थे। तो दोस्तों जो है ये था जो है आपका Current Affairs के पार्ट में वर्ष 2020 में हुए प्रमुख व्यक्तियों के निधन, जहाँ से जो है एक प्रश्न हमेशा जो है परीक्षा में पूछा जाता है। तो आप लोग इसे एक बार जरूर देख लीजिएगा और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया, वहाँ से जाके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो यदि पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।